हेलो फ्रेंज आज मैं आपको 2012 की कॉनक्यूबाइन ये एक कोरियन पॉलिटिकल ड्रामा मूवी एक्स्पेंट करने वाला हूँ पावर के लिए लोग क्या-क्या कर सकते हैं ये सब इस मूवी में हम देखेंगे अगर आपको इस मूवी का लिंग चाहिए तो इस इस मूवी का इस्पेंट करने करना स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हमें दिखता है कि एक प्रिंस डियर की शिकार कर रहा है यहाँ और एक शिकारी था जिसके arrow से गोडा डर गया था इसी वज़े से प्रिंस नीचे गिर गया जिसके वज़े से प्रिंस गिरा है यह हमारा और एक main character है जिसका ना होता है Kwan Kwan एक deputy minister का बेटा है तो यह issue deputy minister के पास ले जाया जाता है प्रिंस डेपूटी चीफ से अब बात कर रहा है तो वहाँ उसे शीन दिखती है शीन को देखते हुए ही उसे प्यार हो जाता है शीन डेपूटी चीफ की डॉटर है क्वान के बारे में जब डेपूटी चीफ प्रिंस से डिसकस करते हैं तो कहते हैं कि Quan मेरा adopted son है Quan ने एक बार chief की जान बचाई थी प्रिंस जो भी कह रहे है इस पर प्रिंस का कोई भी ध्यान नहीं है इसका पुरा ध्यान शिन परी है यहां में पता चलता है Quan और शिन एक दूसरे से प्यार करते है नेक्से में हम देखते है प्रिंस की मदर ने प्रिंस को बुलवाया है एक्चुल में प्रिंस किंग का स्टेप ब्रदर है इसकी मदर किंग की स्टेप मदर अब मदर प्रिंस को टाटने लग जाती है वो कहती है यह chief के घर के आसपा से तुम क्यों रहते हो तुम प्रिंस हो और चीफ की बेटी से शादी करोगे वो उसे स्टिकली मना कर देती है यो कि हमेशा दरबार में स्टेप बेदर के खिलाफ बहुत सारे लोग हमेशा कुछ न कुछ तो बोलते रहते हैं उन्हें और एक मोका मिल सकता है हम नेकसे में हम देखते हैं कि किंग उसकी स्टेप मदर यानि कि प्रिंस की मदर से मिलने के लिए आया हुआ है मदर किंग से कहती है कि तुम्हारी कुछ रिस्पॉन्सबिलिटीस है जो तुम्हें कम्पलीट करनी पड़ेगी किंग को अभी तक कोई बेटा नहीं है तो इसके बारे में बोल रही होती है किंग की वाइफ थी जो बच्चे को जनम देते हुए ही मर गए और बच्चा भी मर गया किंग बहुत ही दुखी है तो इसी वज़े से वो शादी नहीं कर रहा किंग उसके अलग-अलग दासियों से संबंद बना सकता है पर वो ये भी नहीं कर रहा यह जो दासिया किंग की होती है इन्हें ही कनक्यूबाइन बोला करते है यही हमारे मूवी का टाइटल है किंग फिर मदर को कहता है कि मुझे समझ में ने आ रहा कि मुझे करना क्या पड़ेगा वो मदर को कहता है कि आप ही मेरे लिए कोई ढून कर लाओ स्टेव मदर बहुती कनिंग होती है किंग का कोछ अच्छा हो यह कभी भी उसे नहीं लगता इसी वज़े से उसे पता है कि अगर चीफ की डॉटर से किंग ने शादी कर ली तो कुछ ना कुछ तो ट्रबल होगा इसलिए चीफ की डॉटर का किंग के साथ वो मैरेज करवाना चाती है हमें पता है कि चीफ की डॉटर शीन और कौन इन दोनों में प्यार है शीन शादी करने के लिए मना करती है और बहुत तमाशा खड़ा हो जाता है रात में कौन और शीन ये दोनों चूपके से भाग जाते है रात में कौन शीन से कहता है कि हमेशा मेरे साथ ही रहना और इसके बाद ये दोनों इंटिमेट हो जाते है सुबह आती है और शिन के फादर शिन और कौन को धून लेते है वाण सबसे जगरने कोषिश करता है पर इसे पकड़ ही लेते है छीफ अब कौन को मारने ही वाले हैं पर शिन कहती कि अगर कौन मर गया तुम्हे भी सुसाइड कर लूंगी वो कौन को जिन्दा रखे यही उनसे रिक्वेस्ट करती है और वो अपने फायदर की सब बाते मान लेगी इसी वज़े से शीन शादी के लिए मान जाती है अब शीन क्विन बन चुकी है उसके सब काम करने के लिए दासिया है पर अब उसके बॉड़ी पर उसकी ब्रेग पर भी उसका खुद का हग नहीं है हमेशा उससे जो एक्सपेक्टेड होता है यही उससे करना पड़ता है इसके बाद पात साल गुजर जाते है अब किंग बहुती बिमार होने लग गया है उससे देखने के लिए उसका प्रदर यानि की प्रिंस आता है प्रिंस शीन से प्यार करता था पर किंग ने उससे मैरी कर लिया तो इसलिए वहाँ से चला गया था अपने किंगडम में घुमता रहा है किंग की तवियत खराव है इसलिए देखने के लिए वह आता है किंग उससे पुछते है कि हमारा किंगडम कैसे चल रहा है प्रिंस कहता है कि सब कुछ एकदम सही चल रहा है इसके बाद ये थोड़ा सा बात करते है और इसके बाद हमें शिन और प्रिंस बाते करते हुए दिखते हैं शिन प्रिंस को कहती है कि किंग इल क्यों है कि किसी को भी पता नहीं है इनकी बिमारी का इलाजी नहीं हो रहा ये बहुत ही वरिड है प्रिंस कहता है कि किंग को कुछ भी नहीं होगा प्रिंस को अफ फिर से यहां से चले जाना है जाते वक्त शीन को एक हेरपिन वो गिफ्ट करकर जाता है नेक सिन में हम देखते हैं कि पहले इसके कुछ लोग की मीटिंग हो रही है किंग की तवियत क्यों सही नहीं हो रही इस पर ये मिटिंग है सब लोग बात करें किंग पॉईजन हो रहा होगा इसके पीछे कौन है या उन्हें ढूनना चाहिए कुछ लोग सलातेते हैं कि पहले किंग ठीक हो जाए इसके बाद हम सब कुछ इन्वेश्टिकेशन करेंगे किंग की हालत और भी खराब हो जाती है और रात में उसे सास आने में तकलीफ होती है उसके पास शिन बेटी हुई है और डॉक्टर भी है अजानक से किंग की सास बन हो जाती है डॉक्टर एक्क्यूप्रेंचर करते है और एक दो मिनिट के लिए उन्हें सास आने लग जाती है शीन उनसे पुछती है कि आपके जाने के बाद आपका सकसेसर कोन है यानि कि किंग कोन बनने वाला है किंग ये बात कर सके इसे पहले ही वो मर जाते है मदर को भी न्यूज मिली है कि ये की हालत बहुत ही कराब है तो उन्हें देखने के लिए मदर आती है मदर जब वहाँ पहुची थी तब तक किंग जिन्दा थे पर फिर भी शीन ने मदर को किंग से मिलने नहीं दिया था शीन और उसके मदर इनलाव एक दुसरे को हेट करते है इसके बाद हम देखते हैं कि मदर के पास उसका एक राइंट हैट्ड आदमी आया हुआ है वो मदर को सजेस्ट करता है कि मदर ने अगर कोई एक्शन नहीं ली तो शीन के पास पूरी पावर आ सकती है नेक सिन में हम देखते हैं कि शिन के पास उसके फादर आते हैं शिन के फादर कींग मरे क्यों थे इसकी investigation कर रहे थे जब वो royal book देख रहे थे जिसमें लिखा होता है कि कींग ने इस दिन पर उस दिन पर क्या खाया था इस बुक में एक पेज मिसिंग था यानि कि कुछ ना कुछ तो करबड या है शीन के फादर को लग रहा होता है कि मदर नहीं कींग को पॉईजन किया होगा फादर शीन से कहते है कि अगर हमने एप्रूफ कर दिया तो तुमारे पास सब पावर आ जाएगी शीन और उसका बेटा सेफ रहेगा इसकी और भी इंविस्टिकेशन में शीन के फादर लग जाते है मदर भी चाल कहलती है शीन के फादर एक ट्रेटर है इस तरह से वो डिकलेर करते थी है मदर सब लोग उसे कहती है कि किंग के खाने को शिन के फादर नहीं पॉईजन किया था शिन के फादर अरेस्ट हो जाते है और शिन को भी रॉयल पैलस से निकाल दिया जाता है एक छोटी से जगा पर शिन को अब रहना वड़ता है सब पावर प्रिंस को दे दी जाती है और प्रिंस किंग बन जाता है इन पुराने पैलेसेस में क्विन की रक्षा करने के लिए यूनक हुआ करते थे यूनक कहने की उनके प्राविट पार्ट्स पहले ही काट ले गए होते है यूनक लड़ाई में माहिर होते है अब हम देखते हैं कि पैलेश को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ नई यूनक आते हैं इन यूनक में कौन भी होता है कौन बहुती स्ट्रॉंग बन गया है और लेडाई भी बहुती सही से वो कर सकता है इसके बाद हम देखते हैं कि प्रिंश की शाधी हो जाती है वो जब क्विन के पास intimate होने के लिए जाता है तो सब कुछ instruction उसे दी जाते है उसके आज पास बहुत सारे लोग होते है वो king है तो उस वर बहुत सारी responsibilities है सब कुछ सही से होना चाहिए इसे instruction दिये जाते है क्योंकि सब को लगता है कि पहले बेटा हो जाए प्रिंस इन सब से frustrated होता है पर फिर भी उसे ये सब करना बढ़ता है रात में हम देखते है कि शिन जहां रहती है प्रिंस उपर से उसे ही देखते है प्रिंस को सला दी जाती है कि ऐसा वो ना करे शिन investigation करना चाहती है कुछ proved होना चाहती है कि king को किसने मारा था ये करने के लिए उसके एक दासे को किचन में भेज़ती है पर ये दासी किसी से भी बात नहीं कर पाती पर इस दासी को और एक चीज पता चल जाती है वो शिन से कहती है कि इस palace में और एक underground जगा है जहाँ पर सब कैदी रखे जाते है शायद वहाँ पर शिन को कुछ मिल सकता है रात में शिन वहाँ पर पोश्टी है तो head cook को कैद क्या होता है शिन उससे कहती है कि एक दिन king ने क्या कहया था इसके सब records नहीं है यह cook शिन से कहती है कि उस रात king ने उनकी मदर के आख खाना खाया था अब शिन 100% sure हो चुकी है कि मदर नहीं king को poison किया था अब next scene में हम देखते है कि प्रिंच शिन से मिलने के लिए आता है शिन की एक दासी उसके रूम में सब उसकी ज्वेलरी पहन रही होती है प्रिंच यह देख लेता है यह दासी डर जाती है और प्रिंच से माफी मागने लग जाती है थोड़ी देर में शिन भी वहाँ पहुचती है प्रिंच से बुछती है कि तुम यहाँ आये क्यों हो प्रिंच कहता है कि मुझे king बने हुए बहुत सारा समय हो चुका है गर में कुछ भी फरनेचर वेकरा नहीं था तो प्रिंस सब फरनेचर उसके घर में रखवा देता है नेक्स दिन पहले से मिटिंग चलती है सब लोग प्रिंस की मदर से ही सब कुछ चीज़े पुछते हैं उन्हें लगता है कि प्रिंस अब तक सही से डिसिजन लेने के लिए रेडी नहीं है क्योंकि अभी अभी वो किंग बना है प्रिंस यहां कहता है इस शिन के फादर को उन्हें छोड़ देना चाहिए प्रिंस की बात कोई भी नहीं मानता मदर इस पर बहुत ही जिट जाती है यह दोनों फिर मदर की रूम में आते है मदर डारेक्ली प्रिंस को स्लैप करती है कहती है कभी भी इस तरह की चीज़े तुम मत बोलना मुझे पदा है यह तुमारे साथ चल क्या रहा है इस पैलेस में तुम सिर्फ एक ही औरत के साथ नहीं रह सकते है और वो है शिन प्रिंस कहता है कि अब तक तुमने मुझे जो भी करने के लिए कहा है वो सब कुछ मैंने किया है शिन की भी शादी तुमने मेरे ब्रदर के साथ कर दी फिर भी मैं कुछ भी नहीं बोला आकर तुम मुझे शादी क्या हो इसके बाद हम देखते हैं कि Shin के फादर ने 5 साल पहले kuang के साथ किया क्या था Shin ने कहा था कि kuang को छोड़ दिया जाए पर kuang को ओई से नहीं छोड़ सकते थे पहले उसके private parts उन्होंने काट दिये और इसके बाद इसने छोड़ दिया कौांग ये सब भूरे सब ने रात में हमेशा देखता है वो अचानक से उठ जाता है तो उसे मिलने के लिए शीन आती है वो उससे कहती है कि मैंने हमेशा तुमारे लिए प्रे किया तुम जिन्दा हो यही मैं चाहती थी शिन कौंग से help के लिए पूछती है, वो कहती है कि हो क्या आ रहा है मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, मेरे फादर, मेरे फादर एक traitor नहीं है, पर कौंग शिन के फादर और बहुत इनाराज है तो उसे कुछ भी help नहीं करने वाला, वो उसे ignore कर देता है और वो कहता ह कि अब में यूनक बन चुका हूँ, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी काम नहीं आने वाला, रात में शिन उसके फादर जहाँ पर के थे, वहाँ जाकर उन्हें कुछ खाना देखर आती है, यह खाना भी कौंग ले लेता है, शिन के फादर के पास जाता है, इस खाने में से ए चाहिए थे, शिन के फादर को कौन बहुत टॉर्चर करता है, क्योंग को सब मालू होता है कि प्रिंश की सिहत के लिए क्या आचचा है और उन्ने क्या खाना चाहिए, इसलिए की को सला देता है, यादी फिर फोसे हो जाता है, क और इसे हेड बना दिया गया है ये किसी को भी हजम नहीं होता प्रिंस की बात कोई भी नहीं मानता प्रिंस सोचता है कि क्वान को उसने कहीं देखा है और क्वान से पूछता भी है क्वान कहता है कि मैं एक छोटा आत्मी हो मुझे आप कहा देख सकते हैं प्रिंस भी इसे वाली है इसे रोक लो ये कौन ही है जो सजा को रोक सकता है कौन जल्दी से वहा जाता है वो टाइम पर भोज भी जाता है पर फिर भी कुछ भी नहीं कहता है वो शिन के फादर को मरने देता है शिन बहुत रोती है प्रिंस को जब पता चलता है तो उसे देखने के लिए हो जा यह जिस चीज़ पर बात कर रहे हैं यह है कि इस पैलेस में सही या गलत इस तरह की कोई भी चीज नहीं है यहां सिर्फ किसके पास पावर है यहीं मैटर करता है नेक्स डेम देखते हैं क्विन और उसके सब सलागार इन्हें मिटिंग चल रही है प्रिंस हमेशा शिन के पास जाता रहता है तो इस पर सब लोग अबजेक्शन ले सकते हैं सब सरागार मदर से कहते हैं कि मैं क्विन और उसके बेटे को दोनों को यहाँ से बाहर निकाल देना चाहिए यह करने के लिए मदर हा कर सकती है पर प्रिंस की वज़े से वो नहीं करती है प्रिंस को पता चलता है कि शिन को सब लोग बैन कर सकते है वो directly शिन के पास आता है वो कहता है क्या तुम्हें पता है ये तुम्हारे खिलाफ क्या हो रहा है शिन कहती है कि प्लीज फिर से यहां मता आना प्रिंस नाराज हो जाता है वो कहता है क्या तुम्हें पता ही नहीं है कि मैं तुम्हारे लिए फील क्या करता हूँ पर पूरे टाइम तक शीन को इमेजन करता है प्रिंस दासे से खुश हो गया इस वजे से इस दासे को प्रमोट कर दिया जाता है अच्छा सा उसका खुद का रूम उसे मिल जाता है यह बहुत ही खुश होती है राजा की कनक्यूबाइन वो बन जाती है नेक सिन में हम देखते कि सिन का बेटा खेल रहा होता है यहाँ पर को इससे दिखता है ? को लगता है कि उसका ही यह बेटा क्योंकि जबciones से जिदा हो गया था उसके बाद यह प्रेगननड हो नहीं रहे गई थी फोड़ी दिर में वहाँ शेन की दासी आ जाती है और को को पहचान लेती है वो कौन को blackmail करती है कहती है कितना छोटा world है तुम भी हो और मैं भी यहाँ हूँ हम दोनों एक दूसरे की help कर सकते है इस दासे का plan होता है कि हर रात king उसके पास ही आए अगर king उसके पास है और इस दासे से उसे एक बेटा हो गया तो इसके बाद एक queen बन सकती है वो कौन को कहती है कि प्रिंस को तुम मेरे पास लेकर आना वो कौन को blackmail करती है कि अगर उसने ऐसा नहीं किया तो कौन के बारे में प्रिंस को सब कुछ बता देगी तो आंग उसे धमकी देता है या अगर तुमने ऐसा कुछ भी किया तो मैं तुम्हें मार डालूंगा नेक सिन में हम देखते हैं कि शिन से मिलने के लिए फिर से प्रिंस आता है प्रिंस ने शिन को जो हेरिपिन गिफ्टी थी आज शिन ने वो पहनी है ये प्रिंस को देखकर बहुत ही अच्छा लगता है प्रिंस अभी भी शिन से मिल रहा है तो ये बड़ा इशू बन जाता है मदर डैरिकली शिन को पहार ने निकाल सकती है तो इसलिए शिन को पॉईजन करने का वो प्लान बनाती है इस plan को अंजाम देने का काम कौन को दिया जाता है इसके बाद हम नेक सिन में देखते है कि दासी शिन के पास आती है वो शिन से ज्वेलरी मांग रही होती है वो कहती है कि प्रिंस मेरे पास कभी भी आ सकते है अगर मैं क्वीन बन गए तो मैं हमेशा तुम्हारा खयाल रखूँगी इसके बदले में शिन की ज्वेलरी वो ले लेती है शिन भी चालाक है प्रिंस ने उसे जो हेरपिन दी है वो इस दासी को दे डालती है रात में प्रिंस को एक ड्रिंग दिया जाता है उसे जल्दी से बेटा हो इसके लिए ड्रिंग है आज बड़ा सा मुहरत है जहापर वो अगर क्वीन के साथ सोया तो उसे बेटा हो सकता है प्रिंस अब इस सबसे परेशान हो गया है उसे कुछ भी पिना नहीं है ये बात मदर को पता जलती है और वो प्रिंस को समझाने के लिए आती है पर एक कुछ भी नहीं समझता एक गुसे गुसे में तैरिकली दासी के पास आजाता है दासी के पास शिन की हेर पिन जब वो दे कहती है कि एक secret है जो मैं आपको बता सकती हो। कौन के बारे में सब कुछ प्रिंस को बता देती है। इसके बाद गुसे गुसे में डारेक्ली शीन के पास प्रिंस आता है। कहता है कि ऐसा मेरे साथ तुम क्यों कर रही हो। क्या वो यूनक मुझसे बेटर है। वो शीन को confront करता है और कहता है कि मुझे लगता है कि तुम्हारा बेटा भी king का बेटा नहीं है। यूनक के और शीन के अभी भी संबन्ध हो सकते हैं। तो यूनक के वो पैर्ण निकालता है और चेक करता है कि क्या ये सचूच में यूनक है। कौंग सचुल में यूनक ही है इसके बाद प्रिंच सब को बाहर निकल निकल लिखेता है वो जबरदस्ती शिन के साथ इंटिमेट होना चाता है शिन उसे बहुत रजिस्ट करती है वो कहती है जब तुम सही से किंग बन जाओगे एक्चुल में तुमारे पास पावर आ जाए हम कहीं वे रह सकते है शिन कहती है कि पहली बार हमने यह ट्राय किया था पर यह सक्सेस नहीं हो पाया प्रिंस शिन पर नज़री लग रहा होता है तो उसे लगता है कि कौंग उसे मिलने के लिए आया है जल्दी से उस कौर्टर में पहुँच जाता है पर कौंग उसे कहीं पी नहीं मिलता कौंग को अब प्रिंस से डेंजर है तो डिसाइड करता है कि कौंग को ही मार डालेगा शिन को मारने के लिए मदर ने ओर्डर दिया था और यह पौईजन के बास है यही पौईजन वो किंग के ड्रिंक में मिला देता है प्रिंस आज ही पीना नहीं चाहता यह ड्रिंक वो कौन को ही पीने के लिए कहता है कौन पहले थोड़ा सा एसिडेट करता है और फिर पी लेता है पीने के बाद ही इसे खुन की उल्डिया आने लग जाती है प्रिंस डॉक्टर से कहता है कि इसे बचा लो मुझे पता करना है कि किया किसने था किचन के शेफ को पकड़ लेते हैं और उसे बहुत टॉर्चर करते हैं ये शेव हेड यूनक का फ्रेंड था हेड यूनक अपने फ्रेंड से मिलने के लिए आता है उससे देखा नहीं जा सकता वो जल्दी से अपने फ्रेंड को फ्री करना चाता है वो उसके फ्रेंड को बहुत टॉर्चर किया गया है तो यह सहन नहीं कर पा सकता उसका फ्रेंड एक की लेता है और अपने आप कोई मार डालता है नेक सिन में हम देखते हैं कि दासी जो क्वीन बनना चाती है यह मदर के पास आती है शिन का बेटा एक कोई का बेटा हो सकता है यह सब information वो मदर को देती है यह बाती कहीं बहार नहीं निकलने चाहिए तो मदर order देती है कि इस दासी को मार दिया जाए ज़्यादा होशेयारी की cost इस दासी को pay करनी पड़ती है मदर का right hand ये kitchen की काम समालता है Prince order देता है और उसे भी custody में सब लोग लेने वाले होते है ये आदमी मदर के पास आता है और इसे लेने के लिए जो लोग आते है मदर उन्हें फिर से भीज देती है मदर अब गुसे गुसे में Prince के पास आती है उसे कहती है कि तुम कर क्या रहे हो तुम अपनी मदर के आदमी को arrest कैसे कर सकते हो Prince कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हारा puppet बन जाओ पर ये मैं नहीं कर सकता वो मदर पर इलजाम लगाता है कि तुम्हें मुझे मारना चाहती थी मदर प्रिंस से कहती है कि मैंने जो भी सब किया है सिर्फ तुमारी लिए किया है मैं कभी भी तुम्हें poison नहीं कर सकती यहां मदर confess करती है कि तुम राजा बन जाओ इसलिए मैंने previous king को मारा था प्रिंस को सदमा लगता है कहता है कि ऐसा तुम कैसे कर सकती हो मैंने कभी भी तुमसे कुछ भी नहीं मांगा था यह मुझे कभी चाहिए भी नहीं था मदर ने शिन को मारने के लिए कुछ लोगों को बहचा था पर king शिन को बचा लेता है शिन भी यहां आ जाती है कौन की आलत बहुत ही खराब है पर फिर भी वो शिन को बचाना चाता है कन्फेस कर देता है कि मदर ने ही मुझे बोला था कि प्रिंस को मैं मार डालू अब मदर को केट कर लिया जाता है शिन को फिर से पावर मिल जाती है अब प्रिंस सही से राजा बन चुका है उसके पास power आ चुकी है तो रात में उस शिन के पास आता है शिन भी उसके साथ intimate होने के लिए ready हो जाती है जब एक दूसरे के साथ होते है तब शिन ने वही hairpin पहनी है जो प्रिंस ने उसे दी थी ये hairpin वो अपने hair से निकालती है और directly प्रिंस के गले में डाल देती है प्रिंस को यही मार डालती है सब लोग बहुत डर जाते है मदर के पास अब कुछ भी power नहीं है तो शिन फिर से queen बन जाती है शिन order देती है और मदर को मार डालती है अब movie का last और सबसे important scene आता है शिन अपने बेटे को दरबार में लेकर आती है उसका बेटा जल्दी से भागता है और राजा के seat पर बेट जाता है अब movie के last में शिन का पुरा character मदर की तरह ही बन चुका है यह हमें पता चलता है मदर भी कोई भी चीज़ करने के लिए ready थी उसके power मिल सके इसके लिए कुछ भी कर सकती थी यही अब शिन ने किया है सब कुछ मदर ने किया था पर फिर भी उसका बेटा राजा वन गया था इसलिए उसके बेटे को कभे भी वो power नहीं देना चाती थी यही सब चीज़े फिर से एक बार शिन के साथ होगी शिन ने ही सब कुछ किया है और power अपने हाथ मिली है अब वो फिर से इस power को अपने बेटे को नहीं दे सकती है जिस तरह से मदर अपने बेटे को manipulate करती थी उसी तरह से यह भी करती रहेगी इसी एक dark politics के साथ यह movie end हो जाती है अगर आपको यह वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा बहुत सारी अदाग अलग movies लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस चैनल को subscribe कर दीजे और bell intuition आइकोन दबाने भी मत भूले अब फिर से मिलेंगे और एक amazing movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये